सो गाइज हम स्टार्ट करने वाले चैप्टर नंबर वन का यूनिट एंड मेजरमेंट का वन शॉट लेक्चर। अगर आपको ऐसे ही लेक्चर बाकी चैप्टर के भी चाहिए तो नीचे कमेंट की बरसात कर दो एंड इस वीडियो का टारगेट लाइक टू थाउजेंड रखता हूँ। और गाइस मैं बताना चाहूंगा इस, इस चैप्टर को मैंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, टोटल चार से पांच बार कंप्लीट किया हुआ है और ऑलरेडी अभी आपको इस साल वाले बैच को लिए ये भी मैंने इस चैनल पे कंप्लीट किया हुआ है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, जाके डिटेल में चीज़ों को देख सकते हो। और इसी के साथ गाइस मैंने एक्सरसाइज की वीडियो भी ऑलरेडी बनाया है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता चा, चाहता हूँ। अगर आप चाहते हो कि मैं फिर से वो चीज़ें बना के आपको दूं तो भाई नीचे कमेंट की बरसात करो, जैसा आपका रिएक्शन वैसे मेरा एक्शन। तो चलो फटाफट फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो फिजिक्स क्या है? फिजिक्स एक साइंस का ब्रांच है जो किसके साथ डील करता है? मेजरमेंट, मेजरमेंट और फिजिकल थ्योरीज के साथ डील करता है। अब टोटल चार टाइप के सिस्टम ऑफ यूनिट आपके बुक में है, CGS, MKS, FES and SI. CGS मतलब सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, एमकेएस मतलब metre kilogram second and FES मतलब foot pound second and SI international system of unit. इसके बाद गाइस अगर मैं बात करूं फंडामेंटल क्वांटिटी, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जो खुद के मेजरमेंट के लिए किसी और पे डिपेंडेंट नहीं होती, उसको क्या बोलते हैं? Fundamental quantity. Total seven type के फंडामेंटल क्वांटिटीज होते हैं, length, mass, time, temperature, electric current, luminous intensity, amount of substance. अगर मैं इसके यूनिट की बात करूं, लेंथ का मीटर होता है, मास का केजी होता है, टाइम का सेकंड होता है, टेम्परेचर का केल्विन, इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर, लुमिनस इंटेंसिटी का कैंडेला, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मोल। ओके गाइस, और ये जो इसके यूनिट होते हैं इसको फंडामेंटल यूनिट्स बोलते हैं। अब इसके बाद डिराइव क्वांटिटी की बात करूं तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जो खुद के मेजरमेंट के लिए किसी और पे डिपेंडेंट होते हैं उसको बोलते हैं डिराइव क्वांटिटी। जैसे जस्ट एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं वेलोसिटी, जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूं कि अगर वेलोसिटी का यूनिट मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे मीटर पर सेकेंड। मीटर ये किसका यूनिट था? लेंथ का था। सेकंड किसका था? टाइम का था। ये सभी फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो मतलब इसको खुद के लिए किसी, खुद को डिफाइन करने के लिए, खुद को मेजरमेंट के लिए किसी और पे डिपेंडेंट होना पड़ता है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? Derive quantity. ऐसी दो तीन डिराइव क्वांटिटी कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं देखना चाहूंगा कितने बच्चे लिखते हैं। अब गाइस सप्लीमेंट्री यूनिट्स की बात करूं तो दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स है, एक है प्लेन एंगल, दूसरा है हमारा solid angle. Plane angle generally मैं आपको बात करूं तो जो टू डी सर्कल होता है उसके लिए उसके ये एंगल को फाइंड करने के लिए बोला जाता है। ये हो गया हमारा आर्क, ये हो गया हमारा रेडियस। जब आर्क अपॉन रेडियस को हम डिवाइड करेंगे तो जो हमें वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू किसकी होगी? सॉलिड, वो, वो वैल्यू होगी प्लेन एंगल की। ओके, आर्क अपॉन रेडियस को डिवाइड किया तो जो वैल्यू होगी वो किसकी होगी? Plane angle. प्लेन एंगल का जो यूनिट होता है वो रेडियन होता है। और देखो डेफिनेशन तो यही बोल दिया, arc upon radius, arc upon radius, खत्म। इसके बाद गाइस सॉलिड एंगल की बात करूं तो ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल है, इसको बोलेंगे हम सॉलिड एंगल, और ये इसका यूनिट स्टेरेडियन होता है, ये स्फीयर से रिलेटेड होता है। और अगर मैं इसके फॉर्मूले की बात करूं तो गाइस सिंपल सी बात है, एकदम प्यारा सा, अगर मैं यहाँ लिखूं, ये हमारा सरफेस एरिया है और रेडियस स्क्वायर। जब हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ सरफेस एरिया को हम स्क्वायर ऑफ रेडियस से डिवाइड करेंगे तो जो वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू किसकी होगी, सॉलिड एंगल की होगी। तो सरफेस एरिया और जो रेडियस को क्या करना है हमें स्क्वायर करना है, तो जो वैल्यू मिलेगी वो किसकी होगी, सॉलिड एंगल की। इसके बाद गई साइन कन्वेंशन, मतलब कुछ रूल्स ऐसा यूनिट लिखने के टाइम ये हमारे दिमाग में होना चाहिए। गाइस जब भी हम फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट्स लिख रहे हैं तो हम किससे उसको रिप्रेजेंट करते हैं, सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर हम कभी अगर हम कभी यूनिट को फुल फॉर्म में लिख रहे हैं, यूनिट को फुल फॉर्म में लिख रहे हैं तो हमेशा वो स्मॉल लेटर में होना चाहिए। इवन पर्सन का नाम रहे तो भी किसमें रहना चाहिए, स्मॉल लेटर में होना चाहिए। Full name of unit always start with small letter, even if the name is after a person. Person का नाम रहे तो भी, अगर न्यूटन है, अगर फुल फॉर्म में न्यूटन लिख रहे हो तो हमेशा उसको स्मॉल लेटर में लिखते हैं। हाँ, एक चीज क्लियर कट बताना चाहूंगा कि अगर इसको सिंबल में लिख रहे हो तो पर्सन का नाम रहेगा तो कैपिटल में, और पर्सन का नाम नहीं है तो किसमें लिखना है, स्मॉल में लिखना है। बट अगर फुल फॉर्म में लिख रहे हो तो हर टाइम मीटर हो, न्यूटन हो, जूल हो, फुल फॉर्म में हमेशा लिखने के टाइम किसमें लिखने का, स्मॉल लेटर में। इसके बाद गाइस प्लूरल फॉर्म यूज नहीं करने का यूनिट लिखने के टाइम, और दो फिजिकल क्वांटिटीज, मतलब जैसे मीटर पर सेकंड पर सेकंड, एक्सेलरेशन अगर कोई पूछे तो आप बोलोगे, एक्सेलरेशन का अगर मैं बोलूं तो वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है, वेलोसिटी का क्या होता है मीटर पर सेकंड, और टाइम का क्या होता है पर सेकंड। तो ये एक, एक रेशियो हो गया या दूसरा रेशियो हो गया, तो हम इस तरह से नहीं लिख सकते, हमें इसको सिंगल रेशियो में ही लिखना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसके बाद guys do not give full stop, unit लिखने का फुल स्टॉप देने की आदत भाई हटा दो। Do not use combination of unit and symbol in a single unit. Okay, सही बात है, ऊपर आप फुल फॉर्म में लिख रहे हो और नीचे सिंबल में लिख रहे हो, इस तरह से नहीं, या तो पूरा ही ऊपर भी फुल फॉर्म नीचे भी फुल फॉर्म, या तो ऊपर भी सिंबल में न्यूटन लिखो, नीचे भी, नीचे भी किसमें लिखो, सिंबल में लिखो। तो दोनों चीजें एक ही, या तो ऊपर फुल फॉर्म में लिख रहे हो तो नीचे भी फुल फॉर्म में, ऊपर अगर सिंबल में लिख रहे हो तो नीचे भी किसमें लिखना है, सिंबल में लिखना है। इसके बाद गाइस अगर हम देखो मीटर पर सेकेंड लिख रहे हैं तो मीटर पर सेकेंड इस तरह से, या तो अगर हमें ऐसा लिखना है तो हम थोड़ा गैप देके इस तरह से लिखते हैं। ओके, तो ये आगे measurement of length. Measurement length में सबसे पहले पैरेलैक्स मेथड देखेंगे। पैरेलैक्स मेथड होता क्या है? पैरेलैक्स मेथड ये होता है कि ऑब्जर्वर के पोजीशन में चेंज करने की वजह से सामने जो ऑब्जेक्ट है उसमें एपरेंट चेंज दिखाई देता है। एपरेंट चेंज मतलब वो चेंज हो नहीं रहा है, बट ऑब्जर्वर के पोजीशन को चेंज करने की वजह से सामने वाले ऑब्जेक्ट के पोजीशन में एपरेंट चेंज दिखाई दे रहा है, इसी को हम बोलते हैं पैरेलैक्स मेथड। और गाइस इसके थ्रू हम लार्ज डिस्टेंस को फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि हमारा जो ये प्लैनेट है, ये हमारा जो प्लैनेट दिया हुआ, प्लैनेट को, प्लैनेट का डिस्टेंस हमारे अर्थ से कितना दूरी पे है ये हम पता लगा सकते हैं। तो parallax angle equal to arc upon radius, ये वाला फॉर्मूला होता है। और अपने डिटेल वाले लेक्चर में मैंने बाकी बताया कि ये कैसे फाइंड करते हैं। इसके बाद guys measurement of size of planet, अगर हमें प्लैनेट, प्लैनेट का साइज पता लगाना है, थोड़ी ऊपर जाके हम मेजर करेंगे, कैसे पता लगाते हैं, सिंपल सी बात है, अल्फा ये वाला, ये जो एंगल जो अर्थ पे ही रहता है, देन इसके बाद ये हमारा डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस है ये, और इक्वल टू डायमीटर, मतलब ये ये तो हमें पीछे से मिल जाएगा, पीछे वाला जो ये वाला पार्ट हमने किया ये वाला इससे मिल जाएगा, और ये वाला अल्फा ये हमारे अर्थ पे ही रहता है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो डायमीटर ऑफ प्लैनेट, मतलब प्लैनेट का साइज हमें क्या होता है मिल जाता है। इसके बाद गाइस जो बहुत ज्यादा स्मॉल डिस्टेंस होता है, जिसका बहुत साइज बहुत ज्यादा छोटा होता है, वो हम वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज से जनरली यूज करते हैं, अपने स्कूलों में, आप कॉलेजेस में देख लिया होगा। और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और टनलिंग माइक्रोस्कोप जो हमारे नेकेड आई से जो एटम्स दिखाई नहीं देते थे, उनको भी हम इसका यूज करके क्या कर सकते हैं, उनके साइज का पता लगा सकते हैं। इसके बाद गाइस सिग्निफिकेंट रूल्स की बात करूं तो फटाफट सबसे पहली बात तो ये समझ लेना कि जितने भी नॉन जीरो डिजिट होते हैं, मतलब जितने नंबर वाले डेसिमल बीच में रहे या ना रहे, ये जितने डिजिट होते हैं ये सभी को हम सिग्निफिकेंट डिजिट काउंट करते हैं। इसके बाद गाइस दूसरा रूल क्या है कि नॉन जीरो के बीच में, नॉन, ये नॉन जीरो है मतलब नॉन जीरो वाला नंबर जो जीरो नहीं होता, नॉन जीरो के बीच में अगर कोई जीरो है तो वो भी सिग्निफिकेंट काउंट होता है। इसके बाद गाइस जो अगला वाला है हमारा कि ये देखो all zero to the right of the last non zero digit are non significant, मतलब कहने का मतलब ये है कि ये राइट हैंड साइड में, राइट हैंड नॉन जीरो के राइट हैंड साइड में रहने वाला जीरो सिग्निफिकेंट नहीं होता। तो यहाँ सिग्निफिकेंट बस कितना है, one two three four, okay. इसके बाद गाइस अगला कि मैं ये आपको बताऊंगा, ये डेसिमल देखो, ये हमारा डेसिमल के राइट हैंड साइड और नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड, डेसिमल के राइट हैंड साइड और नॉन जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में रहने वाला जीरो सिग्निफिकेंट नहीं है, तो यहाँ सिग्निफिकेंट बस थ्री है। डेसिमल के राइट हैंड साइड और नॉन जीरो के left hand side, okay, clear कर लो। इसके बाद गाइस एक और डेसिमल को लेके हम बातें करते हैं। अब ध्यान देना, सबसे पहली बात ये तो सिग्निफिकेंट नहीं है, बट डेसिमल के राइट हैंड साइड और नॉन जीरो के भी राइट हैंड साइड में रहने वाला ये वाला जीरो सिग्निफिकेंट है, ओके, दिमाग में रख लो। ये डेसिमल वाला ये वाला जीरो नहीं है, बट डेसिमल के राइट हैंड साइड और नॉन जीरो के राइट हैंड साइड में रहने वाला जीरो सिग्निफिकेंट है। तो ये ऑलरेडी इतने रूल्स। इसके बाद टाइप्स ऑफ एरर कितना होता है, सिस्टमैटिक एरर होता है, रैंडम एरर होता है, सिस्टमैटिक एरर के कौन कौन से सोर्सेज, कहां से सिस्टमैटिक एरर जनरेट होता है, इंस्ट्रूमेंट में एरर आने के वजह से, देन इसका टेक्निक, हमें जो इंस्ट्रूमेंट यूज करें उसकी प्रॉपर सेटिंग प्रॉपर टेक्निक नहीं आने की वजह से भी वो एरर जनरेट होता है। देन इसके बाद ऑब्जर्वर जो, जो वो इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा है उसका प्रॉपर केयर नहीं होने के वजह से भी हम, मतलब प्रॉपर फोकस नहीं होने की वजह से भी ये एरर जनरेट होता है, इसको बोलते हैं सिस्टमैटिक एरर। ये पॉजिटिव, अगर या तो सबका पॉजिटिव होगा या तो सबका नेगेटिव ही होगा। दूसरा रैंडम एरर, ये रैंडमली हो जाता है, अचानक से वोल्टेज बढ़ गया, अचानक से टेम्परेचर बढ़ गया, अचानक से मतलब इलेक्ट्रिक करंट ड्रॉप हो गया, और ये कुछ भी हो सकता है, कभी बढ़ सकता है कभी कम हो सकता है। तो ऐसे एरर को हम रैंडम एरर हो सकते हैं, ये पॉजिटिव भी हो सकता है या तो नेगेटिव भी हो सकता है। ये हो गया हमारा टाइप्स ऑफ एरर। इसके बाद गाइस डायमेंशनल एनालिसिस के पहले मैं डायमेंशन थोड़ा बता देना चाहता हूँ कि डायमेंशन, एक दो डायमेंशन मैं आपको बता दूंगा कि जैसे भी मान लो कि हमें एक डायमेंशन में यहाँ बता देता हूँ कि ये हमारा क्या है, density, mass upon volume. Density अगर हमें डायमेंशन आता है फाइंड करने के लिए तो किस तरह से फाइंड करोगे, ये देखो मास, मास एल एम टी, और नीचे वाले की भी मैं ऐसे लिख देता हूँ, फिर मैं कंबाइन कर दूंगा एल एम टी। अब गाइस मास, मास के लिए ये बाकी क्वांटिटी जीरो हो जाएगी और मास मतलब L M raise to one. अब ये वॉल्यूम है, वॉल्यूम का यूनिट क्या होता है, मीटर क्यूब। मीटर क्यूब एक तरह से क्या होता है, लेंथ होता है, तो एल रेस टू थ्री और बाकी क्या हो गया जीरो। अब इसको एक साथ हम कंबाइन कर देंगे एल एम टी। अब देखो ये देखो ये ऊपर जाएगा तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि हमें कंबाइन करना पड़ेगा ना, क्या करना है कंबाइन, क्योंकि हम डेंसिटी का फाइंड कर रहे हैं। और ये हो गया वन, इसके बाद ये हो गया जीरो, तो L raise to minus three, M raise to one, T raise to zero, ये हो गया हमारा डेंसिटी का। इसी तरह से मैंने बहुत सारे क्वांटिटी का डायमेंशन ऑलरेडी फाइंड किया हुआ है, जाके आप उसको डिटेल लेक्चर में देख सकते हो। इसके बाद guys uses of dimensional analysis, ये बस मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा। V equal to U plus A T. तो गाइस क्या करना है, डायमेंशन का यूज करके, डायमेंशन का यूज करके हम क्या करते हैं, इसको चेक करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सेम है कि नहीं। जैसे मैं यहां पर ऐसा लिख देता हूँ L M T, L M T, L M T, ये हम तीनों को फाइंड करते हैं। अगर तीनों का सेम आता है तो हम left hand side equal to क्या लिखेंगे, राइट हैंड साइड। और इससे हमें ये पता चलता है कि डायमेंशन का यूज करके हम ये चेक कर सकते हैं कि दिया हुआ गया इक्वेशन सही है कि गलत है। ओके, ये एक यूज ये है। दूसरा गाइस, हम डायमेंशन का यूज करके जो डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज का रिलेशन भी फाइंड कर सकते हैं, जैसे T equal to two pi under root L upon G. Okay, ये वाला रिलेशन ऑलरेडी मैं अपने वीडियो में बताया हुआ। जैसे यहाँ दिख रहा है T is directly proportional to length और T is inversely proportional to length. तो हम ये फाइंड करते हैं, हम लोग ऐसा बना देते हैं, देखो ऐसा T is length raise to A और G raise to B. Okay, फिर इसका T प्रोपोर्शनल के साइन हटा के कांस्टेंट A और B। फिर इसके बाद गाइस यहाँ हम क्या लगाते हैं, सबका डायमेंशन लिखते हैं। ओके, इसका भी डायमेंशन लिखते हैं और इसका भी हम क्या लिखते हैं, dimension L M T, A और बी। फिर गाइस सभी के डायमेंशन को हम लिखेंगे यहाँ और डायमेंशन लिख के इक्वेट करेंगे और इक्वेट करके हमें ए और बी की वैल्यू आ जाएगी और ए की वैल्यू ए और बी की वैल्यू यहाँ रखोगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा कि ए की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए, बी की वैल्यू नेगेटिव। नेगेटिव क्यों? क्योंकि नेगेटिव आएगा तो इसको हम डिवाइड में ले लेंगे। इस तरह से ऑलरेडी मैंने अपने वीडियो में बताया हुआ है, जाके आप उसको डिटेल में देख लेना। इसके बाद गाइस अगला जो हमारा आता है कि कन्वर्जन। जैसे हमें पता है कि वन मीटर इक्वल टू हंड्रेड सेंटीमीटर होता है और ये जो मीटर और सेंटीमीटर है, मीटर और सेंटीमीटर है, ये दोनों ही गाइस क्या है, सेम सिस्टम ऑफ यूनिट है। मतलब सेम सिस्टम ऑफ यूनिट मतलब ये भी लेंथ का ही है, ये भी लेंथ का ही है। ओके, Same sorry same physical quantity है, क्या सेम फिजिकल क्वांटिटी है बट सिस्टम ऑफ यूनिट अलग है। ये है हमारा, ये हमारा एसआई दिया हुआ है और ये हमारा सीजीएस दिया हुआ है। तो सेम फिजिकल क्वांटिटी को डिफरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट में कन्वर्ट करने को, चेक करने को भी हम कन्वर्जन फैक्टर फाइंड कर सकते हैं। क्या यूज करके, हम डायमेंशन यूज करके। यो ये भी मैंने एक्सप्लेन किया है, प्लीज जाके डिटेल वीडियो में देखना, क्योंकि उसके अंदर, क्योंकि जब तक वो सॉल्व नहीं करोगे तब तक वो चीजें कुछ होने वाली नहीं। Estimation and combination of error, okay, थोड़ा मैं यहाँ फटाक से फॉर्मूला, सब फॉर्मूले फटाफट फटाफट मैं आपको लिख के बता देता हूँ। ओके, जैसे अगर मुझे मीन फाइंड करना है तो मान लो मैंने total number of reading find किए, तो number of reading divide by N, ये हो गया हमारा मीन वैल्यू। मीन वैल्यू बोलो, ट्रू वैल्यू बोलो या मोस्ट पॉपुलर वैल्यू बोलो, सबका मतलब एक ही है। इसके बाद गाइस हमारा जो दूसरा आएगा वो है एब्सोल्यूट एरर। एब्सोल्यूट एरर के लिए गाइस हम कैसे, ये देखो, ये, ये डेल्टा लगा दो, ये होगा हमारा एब्सोल्यूट एरर। अगर पहले वाले का फाइंड करो तो यहाँ वन लगा दो। कैसे करना है ध्यान दो, मीन वैल्यू जो हमारा ये यहाँ जो आंसर आएगा उसको हर उसके इंडिविजुअल वैल्यू से माइनस करेंगे, मतलब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। रीडिंग के लिए हमने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन लिया हुआ, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन लिया। अब दूसरे वाले के एब्सोल्यूट अगर फाइंड करना है तो कैसे करेंगे, मीन को सेकंड से, तीसरे का फाइंड करना है मीन को थर्ड से, और उसी तरह से guys N number of find करना है तो एन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से क्या करना है। तो अगर मैं एब्सोल्यूट एरर की कहानी बताऊं कि एब्सोल्यूट, तो अगर मैं इसके डेफिनेशन की बात करूं तो it is difference between mean value and individual value, mean value और इंडिविजुअल वैल्यू। ओके, ये हो गया। और अगर इसी का हमें मीन एब्सोल्यूट एरर निकालना है, क्या निकालना, मीन, मीन एब्सोल्यूट एरर निकालो। तो मीन एब्सोल्यूट एरर किस तरह से निकालेंगे, बस गाइस सभी को प्लस कर दो। ये देखो मैं ऐसा लिखता हूँ मीन, ये देखो मीन एब्सोल्यूट एरर। अब सबको क्या करना है, मीन एब्सोल्यूट, ये डेल्टा जो है ना ये एब्सोल्यूट का साइन है, याद रखो यहाँ। तो हम क्या करेंगे, सबको प्लस कर दो, delta A one plus A two plus N number of, अब डिवाइड भी कितने से करेंगे, एन से करेंगे। तो ये हो गया हमारा मीन एब्सोल्यूट एरर। अब अगर हमें रिलेटिव एरर आता है, रिलेटिव एरर आता है, रिलेटिव एरर, तो रिलेटिव एरर हम किस तरह से फाइंड करेंगे, बस गाइस क्या करना, मीन एब्सोल्यूट एरर को, जो हमारा मीन एब्सोल्यूट एरर आया है उसको इस मीन वैल्यू से क्या करना है, डिवाइड कर देना है, तो हमारा हो जाएगा रिलेटिव एरर। और अगर percent relative error, percent परसेंट रिलेटिव एरर। तो हम कैसे करेंगे, इसी को मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। ये हो गया कंप्लीट फॉर्मूला। मैंने फटाक से एक स्क्रीन पे लिख दिया, जल्दी जल्दी जल्दी, क्योंकि कम टाइम में इसको खत्म करना है। इसके बाद गाइस देखो सब यही लिखा हुआ है अलग अलग करके। अब गाइस कॉम्बिनेशन ऑफ एरर मतलब क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ एरर मतलब जिसके अंदर एरर क्या होता है, प्रोपोगेट होता है, आगे बढ़ता है, उसको बोलते हैं हम कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। जैसे अगर मुझे रेजिस्टेंस निकालना है तो V equal to I R होता है, और रेजिस्टेंस निकालना है तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, V upon I। तो मैं वोल्टेज निकालूंगा, अगर जो मैं इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा हूँ उसके अंदर कुछ एरर है तो वोल्टेज में एरर हो जाएगा, जो इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा हूँ उसके अंदर करंट में एरर है तो करंट में एरर हो जाएगा, और ये दोनों में एरर हो गया तो ये एरर अपने आप प्रोपोगेट हो गया, हमारे रेजिस्टेंस में भी एरर आएगा। तो प्रोपोगेशन ऑफ एरर हो गया या कॉम्बिनेशन ऑफ एरर, दोनों चीजें बोलते हैं। हमने ये थोड़ी फाइंड किया था, फाइंड ये किया था, बट ये फाइंड करके इसके अंदर अपने आप एरर हो गया। इसके बाद गाइस तीनों ये आपको मेरे वीडियो से देखना चाहिए, क्योंकि गाइस ये आपको तभी क्लियर कट समझ में आएगा कि एक्चुअल मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा पहले वाले का, delta Z, okay, plus minus delta A plus minus delta B, okay, इस तरह से। अंदर इसके बाद डिवाइड का रिलेटिव एरर इसके अंदर होता है, कैसे होता है ये देखो, plus minus delta Z upon Z plus, plus minus delta A upon A plus minus delta B upon B, okay. और इसका मतलब क्या होता है, जितना हमारा पावर बढ़ेगा, जितना ज़्यादा पावर बढ़ेगा, ओके, जितना ज़्यादा पावर बढ़ेगा, जैसे थ्री पावर किसी भी नंबर का फोर एस टू थ्री दिया हुआ, फोर एस टू थ्री दिया हुआ, तो हमारा एरर भी उतना ज़्यादा मल्टीप्लाई हो जाएगा, उतना ज़्यादा, जितना पावर बढ़ेगा उतना एरर क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये तीनों चीज़ें, बट एक बार जाके देखना जरूर, मैंने वहाँ सॉल्व करके बताया हुआ है, ओके। सो गाइस यहाँ पूरे के पूरे चैप्टर को मैंने खत्म कर दिया, और ये तो हमारा सेकंड चैप्टर है, और एक शॉर्ट रिवीजन मैंने आप लोगों को दिया कि पूरे चैप्टर के अंदर क्या दिया हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।